हलो फ्रेंड मैं हूँ सिवानी मिस्टर स्वागत है आप सबी का डिजाइन पूर में आज बैक ब्लाउट डिजाइन बताएंगे ब्लाउट की लंबाई साड़े 13 इंचे चोड़ाई 10 इंचे सोल्डर की चोड़ाई साड़े 5 इंचे अर्मोल की लंबाई साड़े 5 है इसकी चोड़ाई देखे 5 इंच रख रहे हैं गले की नीचे के साड़ से 3 इंच पे मार्क करेंगे दोनों मार्क को बराबर करते एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे अब गले की लंबाई लेंगे देखे 10.5 इंच रखने मार्क करके बिलकुल बराबर में लाइन IDORA कर लेंगे अब गले की डिजाइन का मार्किंग करेंगे तो पहले 1 इंच का यांसे एक मार्क कर देते हैं इस गला जो डिजाइन पर्फेक्ट आएगा अब गले की डिजाइन का मार्किंग करेंगे देखे में मटका सेप में गले का डिजाइन का मार्किंग ऐसे कर दीजेगा आप सेम कटिंग कर देंगे तो मैंने गले की कटिंग कर दिया साथ में इसके बलाउस का कपड़ा लेंगे तो कपड़ा ले लिया इसके भी गले की ऐसी मटका सेप में कटिंग कर देंगे तो मैंने देखे गले की कटिंग दोनों कपड़ों का कर दिया अब दोनों कपड़ों को बराबर में रख देंगे अब एक सिलाई लगाते हैं पूरे गले की स्टीचिंग करेंगे देख लीजी मास्तर कपड़े को बराबर करतें कैसे गले की स्टीचिंग कर लिजिएगा तो मैंने गले की पुरा अच्छे तरीके से दीखिए स्टीचिंग कर दिया अब गले पर छोटी-छोटी कट लगा देंगे इसे जब पलट कर सीधा करेंगे तो डिजाइन से मिशी तर तो वीडियो में देखिए कैसे में कर यूजी कर दीजिएगा envelop.Mmet के तो गले की फिनीसिंग की स्टीचिंग मैंने कंप्लिटली कर दिया आये blouse की all round इस्टीचिंग करेंगे अस्तर कप्ड़े को बराबर करते हो साइट देज के सिलाई लगाते हो पूरे blouse indifferent Daeich Ind Welcome to तो मैंने देखिए ऑप सिचिंग कॉंप्री ब्लाूज की कर दिया नीचे के साइट से ब्लाूज में टक्स की स्टिचिंग करेंगे तो माप लेते दोनों साइट से बराबर में टक्स को श्चिच कर लेंगे एक साइट से स्टिच हो चुक का टक्स दूसरे साइट से भी इसी तरीके से कर देंगे तो मैंने देखे दोनों साइट से टक्स की स्टीचिंग कर दिया नीचे के साइट बॉर्डर बनाने के लिए मैंने अस्तर का कपड़ा कट कर दी इसको बराबर करते नीचे के साइट से पूरा स्टिच कर लेंगे तो यह नीचे के साइट से स्टिच हो चुक का इसको बराबर में फैल आएंगे और एक सिलाई लगा कि इसके स्टिचिंग कर देंगे तो यह मैंने स्टिचिंग कर दिया अब इस पट्टी को डबल फोल्ड करेंगे और ब्लाउच के साथ में जॉइंड करते हो एक सिलाई लगा कि इसकी पूरी अच्छे तरीके से बॉर्डर बनाते हो इस्टिच कर लेंगे तो आप देख रहें मैं बॉ इनों साइट से पट्टी थोड़ा थोड़ा फोल्ड करेंगे बीच में बराबर में फोल्ड कर देंगे और एक सीलाई लगाते हो पत्टी की पूरी स्टिचिंग कर लेंगे तो पत्ती थोड़ी लंबी बनाएगा डेशाइन में पत्ती का ज्यादा यूजवरा यूस देख लीजिए मैं दूसरे साइट से सिलाई लगाते हैं कैसे स्टीचिंग कर लीजिए गा मैंने पट्टी की पूरी स्टीचिंग कर दिया दोनों साइट से डिजाइन बनाने के लिए इसको कट करेंगे तो देड़ इंच के बराबर में माप ले लेते हैं पट्टी पे और इ सegने पर्क तो उद्धवी को अच्छा कट करके अलग-अलग कर दीजिए गाम है तो मैंनी यह देखिये पूराचए से पटी कट करके अलग-अलग कर दी इसको साइट करेंगे अब ब्लाउष करेंगे पटी से थरी के से रखते हुए गले पे देखेए उसले हैं उसके डिजाइंड करेंगे पत्ति लágा से पसपिलख सक्क्राइब नियुक्त निसम dwarf पुरन लिजयों समझ में आरही हो होगी ऐसे पुरा स्टीचिंग आप भी कर दीजिएगा तो मैंने देखिए पुरा अच्छे तरीके से स्टीच कर दिया है गले पर आपको समझ में आए होगी डिजाइन तो इसको साइट करेंगे और आगे का डिजाइन दिखाते हैं तो मैंने कुछ फैब्रीक कट कर दी आप इनको फोर पार्ट क्रोसिंग में फोल्ड करेंगे दो पार्ड़ इसके सिवाढ़े कर देंगे और नीचे के साइड से सिलाइक लगाते डिजाइन को इस्टिच कर देंगे कि का रिजेन नों लगने तो थीकते चिक बना इनगे नहीं को इन यह ग्ज़ानी इस तरीके से हम पूरा बना देंगे तो मैंने देखिए और सरे डिजाइन इसी तरीके से बना लिया है ये अब इनको साइट करेंगे और ब्लाउस ले लेंगे ब्लाउस की गले पर डिजाइन को स्टिच करेंगे देखरें मैं तीन-तीन का पेर बनाते हो डिजाइन को स्टिच कर दीजेगा गले पे तो मैं यह देखिए मैंने कम्प्लेटली पुरा गले पे डिजाइन स्टिच कर लिया भी इसको डेकोरेट करना है गले को तो लेस लेंगे और लेस को हम बिल्कुल मिट से रखेंगे दोनों डिजाइन के जहां से स्टीचिंग या उसके बिल्कुल 20 से रख देंगे और सिलाई लगा कि लेस को पुरा स्टिच कर देंगे बराबर में तो देख रहें मैं लेस की स्टीचिंग कैसे गले कर दीचिएगा तो मैंने अच्छे से पुरा गले पी लैस की स्टीचिंग कर लिया है अब डेकोरेट करना है तो जो लुप्स बनाए उसके मिट से डोरी डालना है तो में मार्केट वाली डोरी यूज करें आप बना के भी डोरी यूज कर सकते इसमें तो लुप्स के डोरी के बिल्कुल कॉर्णर से खीच-खीच के डोरी को सिट करेंगे तो कॉर्णर से आ जाएगी देखरें वीडियो मैंने कैसे सिट की डोरी को जितना यूज में उतना डोरी ले लीचिएगा अब इसको डेकोरेट करने के लिए जो डिजाइन बनाए मोती लिए हैं मोती क हम नीडल की सहाथस जितनी भी डीजाइन है सब्भी डीजाइन पे मोती श्टिच करेंगे तो मोती आपशनल है आप इसको लगाके ब्लाऊश वे वे ड्यकृरेट भीर कर या फिर ना डेकुरिट करें तो भी डीजाइन आपका बहुत अच्छा लगेगा तो मैंने ये मोती लगा दिया देखिए ऐसे पूरा लगा देंगे तो देखिए मैंने पूरा मोती लगा दिया गले पे मेरा ब्लाउट डीजाइन बिल्कुल कम्प्लीट है बहुत ही सिंपल सी डीजाइन थी यह बहुत ज़दा बनाने में एजी था और आपको मेरी डीजाइन आई होप अच्छा लगा होगा अगर आपको अच्छा लगा होगा मेरी डीजाइन तो प्लीज वीडियो को लाइक से र कमेंट कर ना भूलिएगा और उसके साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजेगा वेल आइकन को प्रेस कर दीजेगा अमने ऐसे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट पाने के लिए चलिए फ्रेंड मिलते नए वीडियो में नए डिजाइन से जो ऐसा ही सिंपल हो और आपको इसी तरीके समझ में आ जाए मैं आपके लिए ऐसे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट लाती रहूंगी तो मिलते हैं नए वीडियो में नए डिजाइंस और जो ऐसा ही सिंपल हो और इजी हो थेंक्स पर वाच्चिंग बाई बाई